Hello friends, welcome to my channel Divya's cooking kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी चॉकलेट शॉट्स, जो बच्चों को तो बहुत ही पसंद आते हैं और ये हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी बहुत हैं। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम ले लेंगे एक कप सूजी और फिर हम इसमें डाल देंगे आधा कप दही। दही यहाँ पे मैंने ज़्यादा खट्टा वाला नहीं लिया है और आधा कप ही हम इसमें डाल देंगे देसी खांड। अगर आप देसी खांड नहीं डालना चाहते तो इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं और दो टेबलस्पून इसमें डाल देंगे ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल की जगह आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं और आधा कप हम इसमें डाल देंगे दूध। दूध डालने के बाद आप इस मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर दीजिए किसी चम्मच से या विस्कर की हेल्प से कि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें। आप इस तरह से मिक्स कर लीजिए और ये देखिए, ये बहुत ही स्मूथ सा बैटर बनके तैयार हो गया है हमारा। तो बस हमें यहाँ पे इसी तरह का चाहिए ये। और अब हम इसे ढक के रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए, जो ये सूजी है काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। यहाँ पे हमें इसी तरह का चाहिए था ये। बस अब हम इसमें डाल देंगे दो पिंच के करीब बेकिंग सोडा और आधा चम्मच डाल देंगे बेकिंग पाउडर। और यहाँ पे मैंने लिया है दो टेबलस्पून लिया है कोको पाउडर और दो से तीन बूंद के करीब वनीला एसेंस। अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद आप इसे मिश्रण को मिक्स कर दीजिए अच्छे से कि ये मिक्स हो जाए। ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है ये। और यहाँ पे मैंने ये चॉकलेट शॉट्स बनाने के लिए अप्पे पैन का इस्तेमाल किया है। आप इस अप्पे पैन को अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। वैसे तो ये अप्पे पैन बहुत ही काम की चीज़ होती है, अप्पे तो बनते ही हैं, इसमें आप वड़े भी बना सकते हैं। और उसके बाद ये जो बैटर हमने तैयार किया है इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें फिल कर देंगे। ध्यान रहे कि इसे हमें पूरा फिल नहीं करना है, बस इसे हम थोड़ा आधा-आधा फिल कर लेंगे। और जब ये इस तरह से फिल हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ये चॉकलेट्स ली हैं, इन्हें इस तरह से टुकड़ों में रखा है और आप इन्हें इस तरह से बीच में दबा के रख दीजिए इसमें। अगर आप चॉकलेट की जगह कंपाउंड चॉकलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो बैटर है हम इसको थोड़ा-थोड़ा करके ऊपर से डाल देते हैं, जिससे कि ये चॉकलेट जो है वो हमारी अच्छे से कवर हो जाए इसमें।
आप इसे इवनिंग स्नैक के तौर पे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ये देखिए, इस तरह से सारे कवर हो चुके हैं। तो अब हम इसे गैस पे रख देंगे लो फ्लेम पर और इसे ढक के रख दीजिए तीन से चार मिनट के लिए इसे कुक होने दीजिए। और तीन से चार मिनट के बाद हम देख लेते हैं। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं और सिक भी गए हैं। तो अब हम इन्हें पलट देते हैं। वैसे तो ये पूरी तरह से तैयार हैं, लेकिन फिर भी हम एक मिनट के लिए इन्हें थोड़ा सा पलट के सिकने के लिए रख देते हैं। चॉकलेट शॉट्स हमारे रेडी हैं और सर्दियों में तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। गर्मा गर्म आप इन्हें खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। देखिए कितने सॉफ्ट चॉकलेट शॉट्स बन के तैयार हुए हैं हमारे। अगर आपको recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली नई recipe के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।